कि अब मैं ना किसी का हबीब हूं, ना किसी का रकीब हूं, जो बिगड़ गया वो नसीब हूं, जो उजड़ गया वो दयार हूं, न किसी की आंख का नूर हूं, न किसी के दिल का करार हूं, जो किसी के काम ना आ सका वो मैं एक मुश्त गुबार हूं।
आपने राहुल गांधी जी को और प्रियंका गांधी जी को बर्फ के गोलों के साथ तो खेलते देखा, पिकनिक मनाते भी देखा, हंसी खुशी के माहौल में भी देखा, लेकिन शायद वो धन्यवाद करना भूल गए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का।
गांव-गांव में, खेत-खेत में जात पात की म्याद बांट दी तुमने एक वोट की खातिर देश की हर बुनियाद बदल।
उन्नीस सौ बानवे में भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी जी ने और उस समय नरेंद्र मोदी जी ने बम धमाकों के बीच में और बंदूकों के साए के बीच में तिरंगा झंडा लाल चौक पर फहराने का काम किया था। आपने राहुल गांधी जी को और प्रियंका गांधी जी को बर्फ के गोलों के साथ तो खेलते देखा, पिकनिक मनाते भी देखा, हंसी खुशी के माहौल में भी देखा, लेकिन शायद वो धन्यवाद करना भूल गए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का, जिन्होंने सत्ता में आने के बाद अनुच्छेद तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए को सदा सदा के लिए खत्म किया। और ये बीज किसी ने बोया था तो कांग्रेस पार्टी ने। देश के आजाद होने के बाद विशेष राज्य का दर्जा जम्मू कश्मीर को दिया। आज तक पैंतालीस हजार से ज्यादा लोगों की हत्याएं हुई। राहुल गांधी जी उसके दोषी कौन हैं? भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने भारत को जोड़ने के लिए, जम्मू कश्मीर को अभिन्न अंग भारत का बनाए रखने के लिए अपना बलिदान दे दिया। भारत जोड़ने की यात्रा उन्होंने शुरू की थी। संदेहजनक परिस्थितियों में उनकी मृत्यु हुई, उनकी हत्या की गई, आज तक उस पर कोई जवाब नहीं। उन्नीस सौ बानवे में भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी जी ने और उस समय नरेंद्र मोदी जी ने बम धमाकों के बीच में और बंदूकों के साए के बीच में तिरंगा झंडा लाल चौक पर फहराने का काम किया था। तब गोलाबारी का माहौल था, बर्फ के गोले से खेलने का नहीं था।
कि अब मैं ना किसी का हबीब हूं, ना किसी का रकीब हूं, जो बिगड़ गया वो नसीब हूं, जो उजड़ गया वो दयार हूं, न किसी की आंख का नूर हूं, न किसी के दिल का करार हूं, जो किसी के काम ना आ सका वो मैं एक मुश्त गुबार हूं। आज यदि आप झंडा फहराने में सफल हो रहे हैं तो वो तब जब हमारे संस्थापक अध्यक्ष ने इसके लिए अपने प्राण बलिदान किए और हम कहते थे जहां हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है। और उसके बाद समय समय पे हमने उस कश्मीर के लिए जान की बाजी लगाकर हमारे नेताओं ने वहां जाकर झंडा फहराया और भारत के इतिहास के सबसे दृढ़ निश्चय के राजनीतिक निर्णय में जब तत्कालीन जब हमारे प्रधानमंत्री जी ने 2019 में निर्णय लिया तो आज वो हालात बने हैं कि वहां पर जाकर 26 जनवरी 15 अगस्त को डल लेक पे तिरंगे की पूरी लाइन दिखती है, कतार दिखती है और आप यह झंडा फहराने में सफल हो रहे हैं। कांग्रेस और उनकी जितनी ऑफशूट पार्टियां हैं, इन सब की भारत के बारे में क्या नीति रही कि बाटे आंगन और गलियारे, बाटे मंदिर और गुरुद्वारे, बाटी एक बाटे गली मोहल्ले सारे, गांव-गांव में खेत खेत में जात पात की म्याद बांट दी, तुमने एक वोट की खातिर देश की हर बुनियाद बांट दी। जिन्होंने देश में बिखराव, टकराव और दुराव के सारे बीज बोए, वो जब आकर आज यह कहने का प्रयास करते तो 21वीं सदी की भारतीय जनता पार्टी यह मानती है कि जो हमारी युवा पीढ़ी है, जिसके पास आज सारे सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है, वो इन सारी चीजों को बहुत भली भांति समझ सकती है। आज कोई भी चाहे तो चीजों को जाके वेरीफाई कर सकता है।